अस्सलामुअलैकुम। वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी गुजारिश है, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें दिल से सपोर्ट कीजिए। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आज की इस वीडियो में हम वो तीन वक्त के बारे में बताएंगे जिसमें नमाज़ पढ़ना हराम है। आप इन तीन वक्तों में कोई भी नमाज़ अदा नहीं कर सकते हैं। तीनों वक्तों में पहला वक्त होता है tulu e aftab का, यानी सूरज निकलते वक्त tulu e aftab ka waqt होता है। सूरज निकलने के वक्त से 20 मिनट तक के बाद तक के वक्त तक tulu e aftab ka waqt रहता है। इस वक्त में आप ना कोई नफिल नमाज़ पढ़ सकते हैं, ना कोई Qaza नमाज़ पढ़ सकते हैं। जब सूरज निकले कम से कम 20 मिनट गुजर जाए, इसके बाद आप नमाज़ पढ़ सकते हैं। दूसरा वक्त होता है ज़वाल का। इस वक्त भी आप कोई भी नमाज़ अदा नहीं कर सकते हैं। ज़वाल का वक्त तब होता है जब सूरज बिल्कुल बीच में होता है। ज़वाल का वक्त ज़्यादा देर नहीं रहता, बस 2-3 मिनट रहता है। तीसरा वक्त होता है gurube aftab का, यानी जब सूरज डूबने वाला होता है, जब सूरज सुर्ख हो रहा होता है, इस वक्त में भी नमाज़ पढ़ना जायज़ नहीं है। जब सूरज डूब जाता है, मगरिब की अज़ान होती है, तो ध्यान रखें मगरिब की अज़ान से थोड़ी देर पहले का वक्त gurube aftab ka waqt होता है। इस वक्त भी कोई भी नमाज ना पढ़े। यहाँ पर एक बात का गौर कीजिएगा, तीनों वक्तों में आप सिर्फ नमाज नहीं पढ़ेंगे, बाकी इन वक्तों में ज़िक्र, तस्बीह, तिलावत कर सकते हैं। मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, सहाबाए कराम इरशाद फरमाते हैं, हमारे प्यारे नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन तीन वक्तों में नमाज़ पढ़ने का मना फरमाया है। पहला tulu e aftab, दूसरा ज़वाल, तीसरा gurube aftab ka waqt। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आप सबको वीडियो पसंद आई होगी। दुआ की दरखास्त। अस्सलामुअलैकुम।